आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारतीय पत्रकार और लेखक जो पूरी दुनिया भर में अपने लाजवाब जर्नलिज्म के लिए पहचाने जाते हैं। इसके साथ ही इन्हें सत्ता विरोधी रुख के लिए जाना जाता है। जी हाँ, इनका नाम है Ravish kumar. दोस्तों, आपको बता दें कि देश का हिंदी समाचार चैनल N D T V India के सीनियर पत्रकार और एंकर Ravish kumar ने एक दिसंबर दो हज़ार बाईस को इस्तीफा दे दिया था। अब वह अपने YouTube channel Ravish Kumar official पर नजर आते हैं। Ravish kumar N D T V के साथ साल उन्नीस सौ छियानवे से जुड़े हुए थे और इन्होंने अपने करियर की शुरुआत N D T V channel में चिट्ठी छांटने से शुरू की थी और ग्रुप एडिटर में ख़त्म किया। इन्होंने N D T V India channel में रहते हुए प्राइम टाइम शो, देश की बात और रवीश की रिपोर्ट सहित कई न्यूज से संबंधित कार्यक्रमों को होस्ट किया। और अब जान लेते हैं इनके जीवन के बारे में विस्तार से और वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर इसी तरह की वीडियो आती रहती है। तो सबसे पहले आपको बता दें कि इनका पूरा नाम Ravish kumar पांडे है और इनका जन्म पाँच दिसंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को बिहार के पूर्वी चंपारण जिले के मोतिहारी में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम बलीराम पांडे है और इनका एक भाई है जिसका नाम ब्रिजेश पांडे है, जो एक राजनीतिज्ञ है और कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं और Bihar Congress state vice president भी रह चुके हैं। यदि बात करते हैं एजुकेशन की, तो Ravish kumar की शुरुआती शिक्षा पटना के लोयला हाई स्कूल से पूरी हुई है। इसके बाद आगे की पढ़ाई करने के लिए यह दिल्ली चले गए और वहां पर दिल्ली यूनिवर्सिटी के देशबंधु कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। इसके बाद एमफिल में एडमिशन लिया, लेकिन कुछ समय बाद एमफिल की पढ़ाई छोड़ दी और भारतीय जनसंचार संस्थान में पत्रकारिता में पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया। अब बात कर लेते हैं इनके पर्सनल लाइफ की, तो इनकी पत्नी का नाम नैना दास गुप्ता है, जिसका जन्म कोलकाता में हुआ था और यह एक बंगाली परिवार से ताल्लुकात रखती हैं। इनकी शादी एक लव मैरिज शादी है और वर्तमान समय में Ravish kumar जी की पत्नी Naina Das Gupta Lady Shri Ram College for Women Delhi University में इतिहास की प्रोफेसर हैं और इनकी दो बेटियां भी हैं। अब बात कर लेते हैं Ravish kumar के करियर की, तो Ravish kumar ने पत्रकारिता में अपने करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ छियानवे में N D T V से की। उस समय उन्हें गुड मॉर्निंग इंडिया शो में चिट्ठी छांटने का काम मिला था। कुछ समय बाद उन्हें अनुवादक की नौकरी मिल गई और लगभग पाँच छः साल बाद Ravish kumar ने न्यूज रूम में एंट्री ली और मीडिया के बारे में समझा और किसी शो में होने वाले एक्शन रिएक्शन के बारे में जाना और फिर Ravish kumar को रिपोर्टिंग करने का मौका मिला और उन्होंने गरीबों और मजदूरों की आम मुद्दों पर आवाज़ उठानी शुरू कर दी और रवीश की रिपोर्ट से पत्रकारिता करते हुए अन्य रिपोर्टर से अलग पहचान बनाई और यह उनके लिए एक पत्थर का मील साबित हुई।
और फिर कुछ ही समय में वह N D T V India के मुख्य चेहरा बन गए और चैनल के सबसे प्रमुख प्रोग्राम की मेज़बानी की। और इन्होंने N D T V India के प्राइम टाइम शो पर प्राइम टाइम विथ रवीश के साथ एंकरिंग की शुरुआत की और इस शो में उन्होंने जनता के मुद्दे, नौकरी, बैंक और यूनिवर्सिटी के हालातों पर चर्चा की। और N D T V India में रहते हुए इन्होंने मुख्य रूप से देश की बात और हम लोग जैसे कार्यक्रम किए जो काफ़ी चर्चाओं में रहे थे। सत्ता विरोधी रुख के लिए Ravish kumar की कभी प्रशंसा की जाती है तो कभी आलोचना की जाती है। आपको बता दें कि Ravish kumar की पत्रकारिता पर एक डॉक्यूमेंट्री भी बन चुकी है जिसका नाम है वाइल we watched. इसके डायरेक्टर हैं विनय शुक्ला जी। अब बात कर लेते हैं Ravish kumar की संपत्ति की, तो इनकी कुल नेटवर्थ इस समय लगभग एक सौ अंठावन करोड़ रुपए के आसपास है। इनके कमाई का मुख्य स्रोत इनकी सैलरी और रियल इस्टेट है और इनके पास बी एम डब्ल्यू और मर्सिडीज जैसी लग्जरी कारें भी हैं। और मीडिया रिपोर्टर के खबरों के अनुसार इनकी प्रति माह की सैलरी बीस लाख रुपए थी। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनका यूट्यूब पर चैनल है जिसका नाम Ravish kumar official है और इस चैनल की शुरुआत इन्होंने तीन जून दो हज़ार बाईस को की थी, जिसमें वर्तमान समय में लगभग सात मिलियन सब्सक्राइबर हैं। तो दोस्तों ये रही Ravish kumar की बायोग्राफी। आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करिएगा।